Hello friends, welcome back to Mahira'z Kitchen. तो चलिए आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ ना gajar ka halwa, वो भी बिना घिसे हुए, बिना मेहनत के फटाफट से आज बनाने वाले हैं हम gajar ka halwa. तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले इसके लिए हमें चाहिए गाजर, और गाजर कौन सी चाहिए, ये जो लाल वाली होती है ना, ये वाली गाजर हमें लेनी है। और इसको हम अच्छे से धुल के इसका छिलका निकाल के और इसका जो साइड का होता है ना, इसे भी हम कट करके हटा देंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं इस तरह का हो जाएगा। और छोटे-छोटे टुकड़ों में इतना आप कर देंगे, दो तीन टुकड़े भी आप कर सकते हैं। ये देख सकते हैं मैंने ये वाली गाजर ली है ना, ये गाजर का हलवा जो बनता है ना बहुत अच्छा बनता है। और गाजर ये वाली मीठी होती है, तो देख के लीजिएगा गाजर का जब हलवा आपको बनाना हो तो। और इसके बाद क्या करेंगे, एक कुकर लिया है मैंने, इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी, और देसी घी थोड़ा सा गर्म करेंगे। और उसके बाद क्या करेंगे, जो गाजर हमने कट करके रखी हुई ना, इसको इसमें डाल देंगे और इसको तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे भून लेंगे। जब आप गाजर को भूनेंगे ना इस तरह से, तो बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आएगा, इसका टेस्ट बहुत अच्छा सौंधा सौंधा आएगा हलवे का। तो ऐसे ही आप चाहें तो गाजर के दो टुकड़े या तीन टुकड़े भी कर सकते हैं, जैसे आपकी मर्ज़ी वैसे तोड़ के आप इस तरह से कट करके डाल सकते हैं। और भूनने के बाद मैंने इसमें आधा कप दूध डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं, बस हमें दो विसल आने तक इसको पकाना है। तो दूध इतना ही डालना, आप इसकी जगह चाहें तो पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको मैंने कवर कर दिया है और दो विसल आने तक ही इसको पकाएंगे। उसके बाद जब खुल जाएगा उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। आपको मैं दिखा देती हूँ। तो ये अच्छे से पूरा पक चुका है। जो मैंने आधा कप ही दूध का इसमें इस्तेमाल किया था, ज़्यादा क्योंकि दो ही प्रेशर आने तक हमें पकाना होता है। और उसको इस तरह से आप चेक कर लीजिए कि ये कुक हुआ है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा भी रही हूँ, इस तरह का होना चाहिए। आप चेक कर लीजिए, अगर आप नहीं गला है गाजर ना तो आप एक प्रेशर और भी लगा सकते हैं। वैसे इतना बिल्कुल परफेक्ट बना हुआ है, बहुत ज़्यादा इसे गला देंगे ना तो फिर वो पूरा मिल जाएगा, मैदे जैसा लगने लगेगा। तो थोड़ा सा जब टुकड़ों में आता है ना क्रंची वाला, तो वो बहुत अच्छा फ्लेवर लगता है। और इसको मैं आपको मिक्स करने का तरीका बता देती हूँ ना, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया, मैं तो ऐसे ही करती हूँ। आप चाहें तो कुकर से इसको निकाल के भी इस तरह से गिलास से कट कर सकते हैं, या फिर गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए, फिर इसको आप मिलाइए आराम से, क्योंकि ठंड का दिन है तो इतना हमें भाप से दिक्कत भी नहीं होती। क्योंकि आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने गिलास से पूरा कट कर लिया है और फटाफट से ये मिक्स हो गया। और ये वाला जो हलवा होता है ना, बिल्कुल मार्केट जैसा आपको लगेगा। थोड़ा सा छोटे-छोटे टुकड़ों में एक बराबर से ये गिलास से कट जाता है। तो मैं तो ऐसे ही मिलाती हूँ और मुझे बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। तो आप भी ऐसे करिएगा, आप, आपके लिए भी ये बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे, गैस का फ्लेम ऑन करने के बाद दो से तीन मिनट तक इसको भूनेंगे, यानी जब तक कि इसमें दूध ख़त्म ना हो जाए। और वापस से मैंने इसमें दूध लिया है, यानी आधा किलो गाजर ली थी तो मैंने आधा किलो से थोड़ा कम ही गाजर थी और मैंने एक कप भर के यानी आधा लीटर ही दूध लिया था। आप चाहें तो और ज़्यादा दूध भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इतना बिल्कुल ठीक है। अगर आपको मावा डालना है तो आप डाल सकते हैं, वैसे इसमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो गैस का फ्लेम फुल करके मैंने दूध को ना बिल्कुल अच्छे से पका लिया है। अब इसमें मैंने आधी छोटी कटोरी डाली है शुगर और इलायची का पाउडर, एक मैंने इलायची अच्छे से कूट ली है, उसको डाल दिया है। और अब शुगर को डालने के बाद ना दो से तीन मिनट तक इसको हम पका लेंगे और इसको अच्छे से हम भून लेंगे चलाते हुए। इसमें मैंने थोड़ा सा तरबूज की जो बीज होती है ना उसे डाल दिया है और कटे हुए बादाम डाल देंगे।
और एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ मैं इसमें देसी घी। आप ड्राई फ्रूट कोई भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। अब इन सबको मिलाने के बाद इसका गैस का फ्लेम जो मीडियम करके ना इसे हम पका लेंगे हलवे को। और बहुत अच्छा इसे अब ज़्यादा देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमने प्रेशर लगाया था ना, तो ये अच्छे से ये पूरा कुक हो जाता है और थोड़ा सा जब क्रंची सा रहता है ना तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो आप देख सकते हैं हलवा भी हमारा बनके तैयार हो चुका है और इसे अब बहुत ज़्यादा पकाने की भी ज़रूरत नहीं, मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। आप देख सकते हैं ये किस तरह का है और इसमें मावा वगैरह भी डालने की अब कोई ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल परफेक्ट हमारा हलवा बनके तैयार हुआ है। आपको मार्केट से भी ज़्यादा अच्छा वाला टेस्ट इसमें मिलेगा जब आप इसे बनाएंगे ना, और बहुत ही जल्दी बन जाता है। फटाफट से आप इसको इस तरह से काट के कुकर में बना के आप इसको बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनता है। इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। आप यही वाला हलवा बार बार बनाएंगे क्योंकि बहुत ही कम मेहनत में बन जाता है। ना ही गाजर हमें घिसनी पड़ती है, ना ही हमारी उंगलियां कटती हैं। कई बार क्या होता है ना, गाजर को घिसते घिसते हमारी उंगलियां भी कट जाती हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी अब नहीं होगा। आप ऐसे बना सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी वीडियो कैसी लगती है।